Hello everyone, welcome again in this online platform of engineers classes for you. जैसा कि आपको स्क्रीन पे विजिबल होगा, यहाँ पे लिखा हुआ Jharkhand University of Technology यानी JUT diploma in mechanical engineering third sem engineering mechanics previous year 2022 2022। तो एक्चुअली में बिल्कुल भी सही है कि चीज़ें जो है इसमें Engineering Mechanics का जो 2022 में क्वेश्चन पूछा जा चुका था Jharkhand University of Technology, जिसका थर्ड सेमेस्टर का एग्जाम Mechanical Engineering के हुआ था, तो वही क्वेश्चन हम डिस्कस करने जा रहे हैं। 2022 में पूछा था। तो ऑब्वियस है कि स्टार्टिंग में जो है ना, आप देखे होंगे पैटर्न के स्टार्टिंग में ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन रहता है। तो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन इससे पहले 2019 में जो क्वेश्चन पूछा जा चुका था, 2020 ये सब में कोरोना की वजह से एग्जाम नहीं हुआ था, है ना, डायरेक्ट प्रमोटेड प्रमोट कर दिए गए थे स्टूडेंट को। तो आपका 2019 में जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछा था ना, उसमें 10 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछा था। ऑलरेडी हम उसका वीडियो जो है वो अपलोड कर चुके हैं, तो आप ज़रूर वो 10 जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन डिस्कस किए ना 2019 का, या फिर अभी जो डिस्कस करेंगे, ये सब ज़रूर देख करके जाएंगे, क्योंकि एक क्वेश्चन से जो है 5 क्वेश्चन कम से कम निकलेगा बाहर, यानी उसी पे बेस्ड थोड़ा बहुत घुमा करके पूछेगा तो आराम से आप हैंडल कर पाएंगे, क्योंकि हम उसी के अकॉर्डिंग आपको यहाँ पे बताते रहते हैं, उसी के अकॉर्डिंग यहाँ भी हम बताएंगे भी। तो आइए चलिए स्टार्ट करते हैं कहानी को कि किस तरीके से क्या हो रहा है। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस नंबर 1 है यहाँ पे, सबसे फर्स्ट क्वेश्चन अभी आपका होगा वो क्या है यहाँ पे कि which of the following is the SI unit of force. Force का एसआई यूनिट कौन है? यहाँ पे 4 ऑप्शन है। तो आप जानते हैं ना न्यूटन्स के सेकेंड लॉ से, न्यूटन्स के सेकेंड लॉ से जानते हैं आप। एक्चुअली में न्यूटन का कितना लॉ होता है? न्यूटन का 3 लॉ होता है। तो फर्स्ट लॉ में आपका इनर्शिया के बारे में पता चलता है, सेकेंड लॉ में आपको क्या, तो फोर्स का फॉर्मूला पता चलता है यहाँ से। न्यूटन सेकेंड लॉ में क्या है, तो F is equal to M A है। हम लॉ तो नहीं बता रहे डियर, ये मत सोचिएगा लॉ यहाँ बता रहे, न्यूटन सेकेंड लॉ से ही F is equal to M A निकलता है। अब H F is equal to M A में एम क्या है, तो एम आपका मास है, एम जो होता है मास, और ए जो होता है ना वो एसेलरेशन होता है। ए क्या होता है, तो ए होता है एसेलरेशन। तो इसका यूनिट का यदि बात करेंगे तो ऑब्वियस है मास का यूनिट क्या होता है, किलोग्राम, और एसेलरेशन का क्या होता है, तो एसेलरेशन का SI unit metre per second square. तो इस तरह से फोर्स का यदि कोई पूछेगा तो कितना होगा, तो आप कहेंगे kilogram metre per second square. Kilogram metre per second square जो होगा वो फोर्स का एसआई यूनिट होगा, फोर्स का एसआई यूनिट होगा, और इसी को बोलते हैं न्यूटन भी। तो जरा देखिए, पहला ऑप्शन नहीं होगा, दूसरा भी नहीं होगा, तीसरा भी नहीं, डी नंबर ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट है, kilogram metre per second square. तो याद रखिएगा, और इसी को बोलते हैं 1 न्यूटन, इसी को जो है 1 न्यूटन बोला जाता है, यानी 1 kilogram metre per second square को ही 1 न्यूटन बोला जाता है।
है ना, फोर्स का यूनिट। कभी आपसे पूछ लिया जाए कि फोर्स का सीजीएस यूनिट क्या होगा, तो याद रखिएगा फोर्स का सीजीएस यूनिट जो होता है वो डाइन होता है। फोर्स का सीजीएस यूनिट क्या होता है, डाइन होता है। यानी सीजीएस यूनिट यदि पूछा जाएगा ना तो सीजीएस यूनिट कितना, डाइन होता है। और याद रखिएगा वन न्यूटन बराबर कभी पूछ दिया जाए तो वन न्यूटन बराबर जो होता है ना वो ten to the power five dyne होता है। वन न्यूटन बराबर जो होता है वो टेन टू दी पावर कितना होता है, फाइव डाइन होता है। One newton is equal to ten to the power five dyne. उम्मीद है बातों को आप समझ पा रहे होंगे। तो कभी भी आपका कैसा भी क्वेश्चन हो सकता है कि कभी आपसे पूछ दिया गया सीजीएस यूनिट फोर्स का क्या होगा, है ना। छोटा छोटा क्वेश्चन, ये जो छोटा छोटा क्वेश्चन है ये कोई बड़ा क्वेश्चन नहीं है, ये कोई बड़ा क्वेश्चन नहीं है प्यारे, ये छोटा क्वेश्चन है बिल्कुल भी, ये छोटा क्वेश्चन है बिल्कुल भी, ये बड़ा क्वेश्चन नहीं है, है ना। अब देखिए सीजीएस में डाइन के बारे में अब कभी आपसे ऐसा भी पूछ दिया जाए, मान लेते हैं कि one dyne is equal to, हम ऐसे इधर बता दे रहे हैं, वन डाइन बराबर क्या है, तो याद रखिएगा वन डाइन का मतलब होता है one gram centimetre second square, ठीक है, ग्राम यानी कि डाइन मतलब ये सीजीएस में हो गया तो किलोग्राम का क्या होगा सीजीएस में, ग्राम होगा, और मास का क्या होगा, सॉरी मास नहीं, मीटर का क्या होगा, सेंटीमीटर होगा, और टाइम तो सेकेंड सेकेंड ही रहेगा। तो उम्मीद है यहाँ से बहुत सारे बातें आपको पता चला होगा। वन डाइन क्या कैसे लिखते हैं, वन डाइन जैसे वन न्यूटन को कैसे लिखते हैं तो one K G metre per second square, वैसे वन डाइन को लिखते हैं one gram centimetre per second square, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो पहला का डी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन हुआ। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है second number objective, when can two forces, when can two forces be in equilibrium. दो फोर्सेस जो है वो कब इक्विलिब्रियम में होते हैं, है ना, दो फोर्सेस कब इक्विलिब्रियम में होते हैं, मतलब कब इक्विलिब्रियम में कहा जा सकता है। तो यहाँ पे ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर ए में they are equal in magnitude. जब दो फोर्स लगे, सपोज करिए ये एक बॉडी हो गया डियर, ये एक बॉडी हो गया मान लेते हैं, है ना, ये एक बॉडी हो गया। चलिए हम इसको दूसरा जगह इधर दिखाते हैं, चलिए थोड़ा और इधर किनारे में दिखाते हैं ना। ये एक मान लीजिए कि बॉडी हो गया, ठीक है। अब ये बॉडी में क्या है, they are equal in magnitude. अब मान लीजिए फोर्स जो है इक्वल मैग्नीट्यूड का हो तब इक्विलिब्रियम में कहलाएगा। They are collinear, they are opposite in direction. तो देखिएगा यहाँ पे ना एक्चुअली में इसका लास्ट ऑप्शन होगा और डी नंबर होगा। मान लीजिए एक एफ अमाउंट का फोर्स हो और ये भी एफ अमाउंट का फोर्स हो। अब देखिए इक्वल इन मैग्नीट्यूड है ना, पहला ऑप्शन हो रहा है।
अपोजिट इन डायरेक्शन मतलब सी वाला ऑप्शन हो रहा है। और कोलिनियर, कोलिनियर का मतलब होता है एक ही लाइन पे हो, कोलिनियर मतलब होता है सेम लाइन पे, लाइन ऑफ एक्शन दोनों का क्या होना चाहिए, सेम लाइन पे, सेम लाइन पे होना चाहिए लाइन ऑफ एक्शन दोनों का। तो आप देख पा रहे हैं कि ऑप्शन नंबर ए भी यहाँ पे आपका बिल्कुल भी अप्लीकेबल है इक्विलिब्रियम होने के लिए, सिर्फ ए से काम नहीं बनेगा डियर। बी नंबर ऑप्शन में है कोलिनियर, सिर्फ कोलिनियर से काम नहीं बनेगा। सपोज करिए कि कोई बॉडी है और इस पे एक आपका लग गया एफ वन अमाउंट का फोर्स, कोलिनियर ही है, और एक लग गया एफ टू अमाउंट का फोर्स, यहाँ पे F one is not equal to F two है, तो इस कंडीशन में ये जो बॉडी होगा वो not in equilibrium, not in equilibrium, याद रखिएगा नॉट इन इक्विलिब्रियम कंडीशन, समझ रहे हैं ना, not in equilibrium condition, unequilibrium condition में नहीं होगा, ठीक है। तो यानी कि मैग्नीट्यूड इक्वल होना चाहिए, कोलिनियर भी होना चाहिए और डायरेक्शन भी उल्टा होना चाहिए, एक डायरेक्शन में रहेगा तब इक्विलिब्रियम में नहीं होगा। इसका मतलब इसका जो ऑप्शन होगा वो डी नंबर होगा, all of the above. Unequilibrium में होने के लिए ये ऊपर का तीनों ऑप्शन का होना जरूरी है, इक्विलिब्रियम में होने के लिए तीनों ऑप्शन का होना जरूरी है। अब हम आपको कुछ बातें बता दें यहाँ पे कि देखिए, मान लीजिए ना कि कभी कभार आपसे पूछ दिया जाए कि कोप्लेनर कंकरेंट का बात करें, इक्विलिब्रियम कंडीशन, इक्विलिब्रियम कंडीशन हम किसके लिए बता रहे हैं, नंबर वन के लिए। यदि आपसे हो, मैकेनिक्स में आप पढ़े होंगे coplanar concurrent, coplanar concurrent system of forces, coplanar concurrent system of forces मतलब कि एक ही प्लेन में हो, जैसे कि एक ये पॉइंट है, सपोज करिए यहाँ पे एफ वन अमाउंट का एक फोर्स लगा, एक इधर इस तरह से एफ टू अमाउंट का है, इधर एक मान लीजिए एफ थ्री अमाउंट का है, इधर एक एफ फोर अमाउंट का है, इधर एक आपका एफ फाइव अमाउंट का, मतलब इस तरह। तो ये सेम प्लेन में है और कंकरेंट का मतलब होता है सभी का लाइन ऑफ एक्शन एक पॉइंट से पास करना चाहिए, कॉमन पॉइंट से पास करना चाहिए। तो आप कहेंगे हाँ सर यहाँ कॉमन पॉइंट से पास करें। इस कंडीशन में जब कोप्लेनर कंकरेंट रहेगा तो इस कंडीशन में जो इक्विलिब्रियम का मेथड लगेगा ना, वो इक्विलिब्रियम में होने के लिए आपका समेशन ऑफ वर्टिकल फोर्सेस को जीरो करना है एंड समेशन ऑफ जो है हॉरिजॉन्टल फोर्सेस को जीरो करना है। ये दो ही कंडीशन से आपका बॉडी इक्विलिब्रियम में हो जाएगा। कब? जब coplanar concurrent system of forces होंगे तब। एक और केस होता है, यदि ऐसा हो जाए कि कोप्लेनर तो रहे, कोप्लेनर नॉन कंकरेंट रहे, coplanar non concurrent System of forces coplanar non concurrent रहे तब क्या होगा भाई? कोप्लेनर नॉन कंकरेंट रहे तब क्या होगा? जैसे कि सपोज करिए एक सिंपली सपोर्टेड बीम होता है, इसमें मान लीजिए इस तरह से दो तीन फोर्स लग गया, एक मान लीजिए एफ वन लग गया, एक एफ टू लग गया, एक एफ थ्री लग गया, और ये यहाँ पे एक रिएक्शन होगा, दोनों जगह पे एक आर वन है एक are to, ऐसा रिएक्शन है। तो देखिए ये जो है कोप्लेनर तो है लेकिन नॉन कंकरेंट है, क्योंकि F one F two F three या फिर आर वन are to, ये चारों का पांचों का जो लाइन ऑफ एक्शन है फोर्स का, यानी आर वन का line of action, F one का line of action, F two का लाइन ऑफ एक्शन, एफ थ्री का लाइन ऑफ एक्शन या फिर are to का लाइन ऑफ एक्शन, ये एक सेम पॉइंट से पास नहीं कर रहा है। बात को समझिए, तो इसीलिए नॉन कंकरेंट कहलाया। ये एक्चुअली में है coplanar parallel forces, coplanar parallel. तो इस कंडीशन में इक्विलिब्रियम होने के लिए क्या-क्या कंडीशन अपनाना पड़ेगा? तो समेशन ऑफ वर्टिकल फोर्स को भी जीरो होना पड़ेगा, समेशन ऑफ हॉरिजॉन्टल फोर्स को भी जीरो होना पड़ेगा, and also summation of moment को भी जीरो होना पड़ेगा। बात को समझिए, ये तीनों कंडीशन जब, ये तीनों कंडीशन जब होगा अबाउट एनी सपोर्ट, आप कह सकते हैं मोमेंट किसके अबाउट, किसी के अबाउट निकालेगा, कोई भी सपोर्ट के अबाउट, तब जाकर के बॉडी पूरी तरह से इक्विलिब्रियम कंडीशन में होगा, तब जाकर के बॉडी पूरी तरह से इक्विलिब्रियम कंडीशन में होगा। समझ रहे हैं ना? तो यहाँ पे आप ये सब कंडीशन ना यूज भी किए हैं, जब हम S F D B M D बनाए तब भी यूज किए, वर्टिकल फोर्सेस को जीरो किए, मोमेंट किसी एक सपोर्ट के अबाउट, हॉरिजॉन्टल को आप नहीं देखे होंगे हम जीरो किए, क्योंकि जब हॉरिजॉन्टल फोर्स रहेगा ही नहीं तो आप उसको क्या ऑलरेडी जीरो है। जैसे इसी क्वेश्चन में अभी जो यहाँ एग्जाम्पल दिख रहा है ये बीम वाला, जिसमें F two, F one, F two, F three है और reaction R one R two है, इसमें जरा देखें प्यारे आप लोग, क्या कहीं हॉरिजॉन्टल है क्या? आप कहेंगे नहीं है सर, तो इस कंडीशन में आपको हॉरिजॉन्टल तो ऑलरेडी है ही नहीं, तो हॉरिजॉन्टल तो जीरो ही है, है ही नहीं हॉरिजॉन्टल, मतलब हॉरिजॉन्टल तो ऑलरेडी जीरो है, तो यहाँ पे आप करें ना करें कोई मतलब नहीं निकलेगा। लेकिन कोप्लेनर नॉन कंकरेंट में तीनों होगा, तीनों जब होगा तब जाके इक्विलिब्रियम में होगा, लेकिन कोप्लेनर कंकरेंट में ओनली दो होगा, जब आपका समेशन ऑफ वर्टिकल जीरो होगा, हॉरिजॉन्टल जीरो होगा, सिस्टम 100% इक्विलिब्रियम कंडीशन में हो जाएगा। तो आप उम्मीद है इक्विलिब्रियम का मतलब समझ गए होंगे। इक्विलिब्रियम मतलब बॉडी जैसा वैसे ही कंडीशन में रहना, इक्विलिब्रियम कंडीशन। फोर्सेस वगैरह लगे लेकिन उसमें मूवमेंट ना हो, किसी तरह मूवमेंट ना हो, कुछ ना हो, तो इक्विलिब्रियम कहलाता है एक सिंपल भाषा में। चलिए हम कहानी को अब आगे बढ़ाते हैं और क्वेश्चन नंबर चलते हैं थर्ड में। Which of the following does not affect frictional, देखिए क्या लिखा, डज नॉट, Affect frictional force, friction force को कौन प्रभावित नहीं करता है? फ्रिक्शन फोर्स को कौन प्रभावित नहीं करता है? तो देखिए फर्स्ट में सरफेस रफनेस। देखिए सरफेस रफनेस जो है ना डज नॉट लिखा है, सरफेस रफनेस तो फ्रिक्शन फोर्स को इफेक्ट करता है। सरफेस रफनेस ज़्यादा होगा फ्रिक्शन फोर्स ज़्यादा होगा, क्योंकि आप जानते फ्रिक्शनल फोर्स बराबर म्यू इंटू आर होता है, है ना। आर एन यहाँ पे लिख दें यानी नॉर्मल रिएक्शन, आर एन को नॉर्मल रिएक्शन बोल रहे हैं। म्यू ही यहाँ पे जो होता है ना फॉर्मूला में वो कोफिशिएंट ऑफ क्या होता है डियर, तो आप कहेंगे कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन होता है, कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन। और आर एन क्या है, तो आर एन होता है नॉर्मल रिएक्शन। कैसे, तो देखिए कोई भी बॉडी, हम ऑलरेडी ये सब पहले भी लेक्चर में बता चुके, कोई बॉडी रखा हुआ है ना, इस डायरेक्शन में यदि इसका मोशन हो रहा है कोई फोर्स लगने से, तो फ्रिक्शन फोर्स जो है वो मोशन के विपरीत डायरेक्शन में होता है, इधर होगा। इसका कुछ वेट होगा तो वेट वर्टिकली डाउनवर्ड होगा, और वेट के ही कारण ऑब्वियस है ये एक बॉडी है तो बॉडी ग्राउंड पे एक्शन करेगा तो ग्राउंड एक रिएक्शन प्रोवाइड करेगा, उसी को आर एन बोल रहे हैं, रिएक्शन है कि नहीं, उसी को आर एन बोल रहे हैं यानी रिएक्शन। क्लियर है, उसी को रिएक्शन बोल रहे हैं। और रिएक्शन ऑलवेज जिस पे बॉडी रखा रहता है ना उसके परपेंडिकुलर होता है, बॉडी के परपेंडिकुलर नहीं, जिस पे बॉडी रखा हुआ रहता है उस पे परपेंडिकुलर होता है रिएक्शन। तो मोशन का मतलब है कि इधर ही आपका पी अमाउंट का कोई फोर्स लग रहा हो तो उधर ही मोशन करेगा। तो ये एफ का वैल्यू होता है म्यू इंटू आर एन। तो आप देख पा रहे हैं कि सरफेस रफनेस जब ज़्यादा होगा म्यू ज़्यादा होगा, क्योंकि म्यू जो है ना वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, आपको कभी पूछ दे सरफेस रफनेस का, सरफेस रफनेस का डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है डियर। सरफेस रफनेस बढ़ेगा म्यू का वैल्यू बढ़ेगा, तो सरफेस रफनेस पे प्रभाव मतलब इफेक्ट होता है, यानी इफेक्ट होता है सरफेस रफनेस से। तो ये डज नॉट पूछा है तो यानी ये ऑप्शन इसका नहीं होगा। अगला है रिएक्शन ऑफ द सरफेस। हाँ, रिएक्शन ऑफ द सरफेस पे भी डिपेंड करता है। एफ बराबर म्यू इंटू आर एन है, तो आर एन क्या है, नॉर्मल रिएक्शन। अगला है एरिया ऑफ कॉन्टैक्ट, और अगला है force tending cause motion. Force tending cause motion का मतलब हुआ वो फोर्स जो कि बॉडी को मोशन में लाता है। तो देखिए वो भी जो है ना वो इफेक्ट डालता है, फोर्स भी, फोर्स भी इफेक्ट डालता है। जब फोर्स ही नहीं रहेगा फ्रिक्शन फोर्स का यहाँ बात ही नहीं होगा। इसका जो सबसे करेक्ट ऑप्शन होगा ना एरिया ऑफ कॉन्टैक्ट। जैसे कि पानी का डेंसिटी 1000 किलोग्राम पर मीटर क्यूब, एक चम्मच पानी का भी वही डेंसिटी, एक गिलास पानी का भी वही डेंसिटी, यानी डेंसिटी जो है वो बिल्कुल भी डिपेंडेंट नहीं होता है क्वांटिटी ऑफ द सबस्टांस पे, क्वांटिटी ऑफ द सबस्टांस पे डेंसिटी डिपेंडेंट नहीं होता है।
उसी तरह से कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन जो म्यू है वो डिपेंड नहीं करता है एरिया पे। मान लीजिए कोई भी सरफेस का, जैसे कोई लकड़ी है और उसका जो है एक छोटा सा लकड़ी का टुकड़ा है, प्लाईवुड है, प्लाईवुड का छोटा सा टुकड़ा काट दिए, उसका कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन कुछ हुआ तो पूरा प्लाईवुड भी एक ही जैसा बना हुआ है तो उसका कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन वही रहेगा, चेंज नहीं करेगा, यानी एरिया पे डिपेंड नहीं करता है, इसलिए डज नॉट डिपेंड लिखा था। तो जिस जिस पे डिपेंड करता है वो आंसर नहीं होगा, जिस पे डिपेंड नहीं करता है, सॉरी एरिया पे डिपेंड करता है, पूछा था डज नॉट डिपेंड, तो डज नॉट नहीं है, एरिया पे डिपेंड करता है, डिपेंड ऑन एरिया, तो डज नॉट डिपेंड पूछा था, ऑब्वियस है area of contact, area of contact, क्योंकि सरफेस रफनेस पे अफेक्ट होता है, रिएक्शन पे भी और ये भी। एरिया ऑफ कॉन्टैक्ट से कोई भी अफेक्ट नहीं होता है, बड़ा करेंगे छोटा करेंगे कोई फ्रिक्शन फोर्स का वैल्यू में कोई चेंजेज नहीं होगा एरिया बड़ा छोटा करने से। तो इसका हुआ सी ऑप्शन थर्ड का। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के तरफ। अगला न्यूमेरिकल, अगला क्वेश्चन जो है पूछा है फॉर ए सेल्फ लॉकिंग, चलिए बहुत अच्छा question, for a self locking machine. देखिए सेल्फ लॉकिंग मशीन जो होगा ना, self locking, self locking machine, इसका बेहतर एग्जांपल होगा जैसे कि स्क्रू जैक। आपको हम प्रीवियस लेक्चर में भी ये बात बता चुके हैं, स्क्रू जैक, स्क्रू जैक है कि नहीं है, जैक मशीन आप सुने होंगे, जैसे कभी ना टायर चेंज करना है फोर व्हीलर का, तो और या फिर ट्यूब वगैरह चेंज करना है, पंक्चर हो गया, तो आप देखे होंगे वहाँ पे एक जैक, या फिर नीचे से कुछ खराबी आ गया एक्सल में, या फिर लीफ स्प्रिंग वगैरह में खराबी आ गया, कोई सिस्टम अंदर खराब हो गया, तो आप देखे होंगे उस कंडीशन में जैक लगा करके एक्सल वगैरह में तो जैक लगा करके और नीचे मैकेनिक घूस करके जो है ठीक करता है, है कि नहीं, या फिर टायर वगैरह को खोलता है पूरा आपका ये सब और जैक लगा करके रखता है। स्क्रू जैक वही है। तो स्क्रू जैक एक सेल्फ लॉकिंग मशीन है डियर, याद रखिएगा। स्क्रू जैक एक सिंपल मशीन है, स्क्रू जैक एक सिंपल मशीन है, और ये जो है ना ये आपका सेल्फ लॉकिंग मशीन के कैटेगरी में आता है। तो लिखा है सेल्फ लॉकिंग मशीन का एफिशिएंसी मस्ट बी क्या होना चाहिए, तो आपको हम ना प्रीवियस लेक्चर में ये बात बता चुके हैं। प्रीवियस लेक्चर में हम बता चुके थे कि for, for irreversible machine, for irreversible, for irreversible machine जो है वो एफिशिएंसी जो है वो लेस देन 50%, एफिशिएंसी मशीन का कितना लेस देन। और यदि बात करेंगे for reversible machine, फॉर रिवर्सिबल मशीन तो एफिशिएंसी जो मशीन का होता है वो ग्रेटर देन होता है 50%। और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट बात बतला रहे प्यारे आप लोग को, काफ़ी इंपॉर्टेंट बात बतला रहे प्यारे आप लोग को, तो चीज़ों को समझिए कि रिवर्सिबल के लिए क्या होगा और आपका किसके लिए क्या होगा, ठीक है। अब यहीं से बातें निकल करके आता है ना कि इरिवर्सिबल मशीन मतलब क्या, तो भाई जो रिवर्स डायरेक्शन में काम ना करे, जैसे कि इसका एग्जाम्पल हो गया स्क्रू जैक, स्क्रू जैक हो गया ये रिवर्सिबल मशीन। रिवर्सिबल मशीन जैसे कि हो गया पुली, आपका पुली, ऐसी एग्जाम्पल। कभी पूछ दे पुली का आपका जो है वो एफिशिएंसी कितना होता है, तो आप याद रखेंगे ग्रेटर देन 50%। स्क्रू जैक का पूछ देगा या फिर इरिवर्सिबल मशीन का पूछेगा, दोनों तरीका से हो सकता है, तो आप याद रखेंगे लेस देन 50%। स्क्रू जैक पूछ देगा तब भी लेस देन 50%, इरिवर्सिबल भी पूछ देगा तब भी लेस देन 50%, वैसे पुली पूछ देगा तब भी ग्रेटर देन 50%, रिवर्सिबल भी पूछ देगा तब भी ग्रेटर देन 50% होगा। तो आइए अब इस क्वेश्चन पे आते हैं। क्वेश्चन देखिए कितना प्यारा क्वेश्चन था कि एक सेल्फ लॉकिंग मशीन का 2019 में जो पूछा था ना, उसमें पूछा था शायद ई रिवर्स रिवर्सिबल मशीन का पूछा था वहां पे रिवर्सिबल। तो सेल्फ लॉकिंग का कितना होगा, ऑब्वियस है सेल्फ लॉकिंग एक इरिवर्सिबल मशीन हो गया, तो लेस देन 50% याद रखेंगे, ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट होगा, लेस देन 50%। पहला ऑप्शन है इक्वल टू 50%, दूसरा है ग्रेटर देन 50% और डी नंबर में 100%। तो ये तीनों ऑप्शन नहीं होगा, 100% तो होता ही नहीं है, लेस देन 50% सेल्फ लॉकिंग का होगा, मस्ट बी, तभी जाकर के वो इरिवर्सिबल मशीन बनेगा, अदरवाइज जैसे 50 से ज्यादा होगा ना वो बन जाएगा रिवर्सिबल मशीन। तो ये 4 नंबर क्वेश्चन बता दिए। चलते नेक्स्ट क्वेश्चन, और नेक्स्ट जो है ये है आपका 5 number question. The unit of angular acceleration is, angular acceleration का यूनिट पूछा है, लीनियर नहीं एंगुलर का, लीनियर नहीं एंगुलर का। याद रखिएगा मीटर पर सेकेंड स्क्वायर जो है यह है लीनियर एसेलरेशन का यूनिट, लीनियर एसेलरेशन का यूनिट है metre per second square. Metre per second जो है वो है लीनियर वेलोसिटी का डियर, कभी पूछ सकता है। और एक आपका जो न्यूटन इंटू मीटर है, न्यूटन इंटू मीटर ये जो होता है ना, ये वर्क का यूनिट है, ये वर्क का यूनिट है, इसी को आप जूल कह सकते हैं। एक जूल बराबर कोई पूछ दे तो न्यूटन मीटर एक जूल के बराबर होता है, न्यूटन मीटर। 1 किलो जूल जो होगा वो 1 किलो न्यूटन मीटर के बराबर होगा। अब ये जो बच गया ऑप्शन नंबर डी, यही करेक्ट आंसर है, क्योंकि वो तीनों एलिमिनेट हो गया। दूसरा का यूनिट है एंगुलर एक्सेलरेशन का रेडियन पर सेकेंड स्क्वायर। कभी आपसे पूछ दे सकता है कि एंगुलर वेलोसिटी का कितना होगा, एंगुलर वेलोसिटी जिसको ओमेगा से दिखाते हैं, तो याद रखेंगे इसका जो होता है वो रेडियन पर सेकेंड होता है डियर, रेडियन पर सेकेंड होता है। एंगुलर, एंगुलर वेलोसिटी का क्या होता है, रेडियन पर सेकेंड, ठीक है। तो कोई भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है इस तरह, यूनिट पे बेस्ड बहुत सारा क्वेश्चन हो सकता है, इतना सारा यूनिट है, दुनिया भर का हिसाब नहीं है। तो हम आपको यहाँ बता दिए कि unit of angular acceleration radian per second square होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 6 number, the coefficient of restitution. देखिए इस पे बेस्ड हम न्यूमेरिकल भी बता चुके हैं, प्रीवियस 2019 में क्वेश्चन पूछ चुका था। ये जो ये है ना, ये आपका कॉलिजन चैप्टर का है, याद रखेंगे ये जो है ये कॉलिजन चैप्टर का है, कॉलिजन का, कॉलिजन चैप्टर का है, और कॉलिजन वाला इक्विलिब्रियम चैप्टर में पढ़ना था, यानी यूनिट नंबर 3 का है ये। तो कॉफिशिएंट ऑफ रेस्टिट्यूशन, रेस्टिट्यूशन का मतलब होता है जो इलास्टिक बॉडी है वो मान लीजिए टकराया किसी अनदर बॉडी से, तो बाद में क्या होगा, टकराने के टाइम वो एक दूसरे में टकराएगा तो चिपक जाएगा। चिपकना मतलब क्या, चिपकना नहीं बोलेंगे, सॉरी, शेप चेंज कर देगा, चपटा हो जाएगा कहे आप सिंपल भाषा में। अब उसके बाद जो है ना, टक्कर के बाद वो क्या करेगा, रीगेन करना चाहेगा अपना शेप को जैसा था, क्योंकि इलास्टिक हम मान रहे हैं यहाँ पे, तो रीगेन करना चाहेगा। तो जो रीगेन करने का प्रोसेस है बॉडी का आफ्टर कॉलिजन, तो उसी को बोलते हैं restitution. It is the process, restitution is nothing but it is the process of regaining the original shape after collision, ठीक है ना, या आफ्टर इंपैक्ट, तो उसको बोलते हैं रेस्टिट्यूशन। लेकिन यहाँ पे पूछा है कॉफिशिएंट ऑफ रेस्टिट्यूशन, याद रखेंगे कि कॉफिशिएंट ऑफ रेस्टिट्यूशन को, कॉफिशिएंट ऑफ रेस्टिट्यूशन को C O R, coefficient of restitution छोटा ई से डिनोट किया जाता है, और ये होता है वेलोसिटी ऑफ सेपरेशन। याद रखिएगा वेलोसिटी ऑफ सेपरेशन कभी पूछ दे तो velocity of separation divided by होता है dear velocity of approach, velocity of separation divided by velocity of approach. और ये होता है formula V two minus V one divided by U one minus U two, कहीं पूछ दे तो वी वन और वी टू है आफ्टर कॉलिजन का, आफ्टर कॉलिजन का 1 और 2 बॉडी का वेलोसिटी, यू वन और यू टू जो है वो बिफोर कॉलिजन का 1 और 2 बॉडी का वेलोसिटी। कहने का मतलब V one V two final velocity है, यू वन यू टू यहाँ पे इनिशियल वेलोसिटी होता है। तो ये क्वेश्चन पूछा था कि इन इलास्टिक बॉडी का, देखिए कौन body, in elastic, in elastic जो इलास्टिक नहीं है उसका कोफिशिएंट ऑफ रेस्टिट्यूशन कितना होगा। हम आपको बता दें डियर, हम आपको बता दें, याद रखेंगे कि ये जो है वो परफेक्टली इलास्टिक का जो होता है, परफेक्टली इलास्टिक बॉडी का कभी पूछ सकता है क्वेश्चन में, परफेक्टली इलास्टिक बॉडी का वो याद रखेंगे कि ई का वैल्यू वन होता है, ठीक है। और ई का वैल्यू जो होता है इन इलास्टिक का, इन इलास्टिक बॉडी का वो ई का वैल्यू जो होता है वो जीरो होता है। और कभी पूछ दे ई जो है ना वो लाइज इन बिटवीन, याद रखिएगा lies in between zero to one, याद रखिएगा जीरो से वन के बीच में लाई करता है, यानी जीरो से जीरो और वन के बीच में, उससे बड़ा नहीं होता है, उससे बड़ा नहीं होता है। क्वेश्चन कहीं से भी आ सकता है। तो यहाँ पे पूछा है इन इलास्टिक का क्या होगा, तो आप खुशी खुशी जीरो को टिक करके आएंगे। वन किसका होगा, तो इलास्टिक का होगा, परफेक्टली इलास्टिक का। बिटवीन जीरो एंड वन किसका होगा, तो बिटवीन जीरो एंड वन किसी का नहीं, एक तरह से इसके बीच में लाई करता है, और नन तो इसका होगा नहीं। तो ये सिक्स नंबर क्वेश्चन था। अब चलते हैं नेक्स्ट आपका सेवन नंबर क्वेश्चन पे, और सेवन नंबर क्वेश्चन पे काफ़ी सारा यहाँ पे बातें हैं, तो थोड़ा हम देख लेंगे एक बार। The point through which the whole weight, whole weight मतलब क्या हुआ, संपूर्ण वेट, पूरा weight, whole weight of the body acts irrespective of its position. मतलब कि एक पॉइंट जहां पे पूरा, मतलब पूरा वेट जो है बॉडी का, वो आपका, वो आपका क्या करता है, वो आपका एक्ट करता है, कंसंट्रेट करता है या एक्ट करता है, उसको कौन पॉइंट बोलते हैं, उस पॉइंट को क्या बोलते हैं। तो याद रखिएगा मोमेंट ऑफ इनर्शिया तो नहीं बोलेंगे इसको, मोमेंट ऑफ इनर्शिया कोई पॉइंट तो होता नहीं, आपको याद होगा मोमेंट ऑफ इनर्शिया क्या चीज होता है। मोमेंट ऑफ इनर्शिया को आई से दिखाते हैं, moment of inertia, area moment of inertia का बात करेंगे तो ऑब्वियस है ए के स्क्वायर होता है, के यहाँ पे रेडियस ऑफ गायरेशन है। मोमेंट ऑफ इनर्शिया का कभी यूनिट पूछ दे एरिया वाला का, तो आप याद रखेंगे ये M M to the power four हो सकता है, या फिर centimetre to the power four, metre to the power four हो सकता है। ये जो एरिया मोमेंट ऑफ इनर्शिया का है, तो ये तो नहीं होगा। अगला centre of percussion, centre of percussion या परक्यूशन जो बोलिए, centre of percussion, centre of percussion क्या होता है। अब एक है अगला सी नंबर में सेंटर ऑफ ग्रेविटी। आप कहेंगे सर सेंटर ऑफ ग्रेविटी होगा, बिल्कुल सही सोच रहे डियर, इसका ऑप्शन होगा सेंटर ऑफ ग्रेविटी, जहां पे पूरा वेट जो बॉडी का एक्ट करता है उसको हम लोग सेंटर ऑफ ग्रेविटी बोलते हैं। तो अब बात हुआ कि आखिर परक्यूजन क्या चीज है या फिर सेंटर ऑफ मास क्या चीज है, है कि नहीं है। तो थोड़ा इसमें हम समझ लेते हैं बात को, समझना बहुत ज़्यादा जरूरी, थोड़ा इस बात को यहाँ हम समझ लेते हैं कि क्या-क्या चीज़ आई है। थोड़ा पहले इसको हम समझ लेते हैं, यहाँ पे जो पहले से ही ये करके रखे हैं इसको समझते हैं। देखिए क्या है सेंटर ऑफ ग्रेविटी, याद रखेंगे कि सेंटर ऑफ ग्रेविटी जो है, सेंटर ऑफ ग्रेविटी मतलब सीजी, ये आपका बेस्ड ऑन वेट, वेट पे बेस्ड होता है। और सेंटर ऑफ मास जो है आपका वो मास पे बेस्ड होता है। बात पता चल रहा है क्या? सेंटर ऑफ मास मास पे बेस्ड और सेंटर ऑफ ग्रेविटी वेट पे बेस्ड। अब देखिए वेट का वैल्यू जो है वो अलग-अलग प्लेस में वेरी करता है और मास का वैल्यू हम आपको बता चुके हैं चीज स्टार्टिंग में, जो मेरा क्लास किए होंगे ऑफलाइन ऑनलाइन जैसे भी, तो उनको हम बताए हुए हैं, या फिर आप कहीं भी पढ़े होंगे तो मास और वेट में पहला यूनिट में डिफरेंस जानना था, मास क्या होता है वेट क्या होता है, है कि नहीं है। तो वेट का यूनिट होता है न्यूटन वगैरह डियर, लेकिन मास का यूनिट होता है एसआई यूनिट किलोग्राम। दोनों का यूनिट में फर्क है। और मास का वैल्यू जो है हर एक जगह पे, पूरा दुनिया में हर एक जगह पे जो है वो मास का वैल्यू सेम है, लेकिन वेट का वैल्यू अलग-अलग है, क्योंकि वेट बराबर जो होता है, वेट डब्ल्यू से दिखाते, वेट बराबर क्या होता है एम जी, यानी वेट जो है एसेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी पे डिपेंडेंट है। और मास का मतलब होता है क्वांटिटी, है ना, क्वांटिटी ऑफ सबस्टांस को ही मास बोला जाता है, जिसमें एसेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी पे डिपेंड नहीं करता है, यानी ग्रेविटेशनल इफेक्ट पे कोई डिपेंड नहीं करता है आपका मास। मास जो है ग्रेविटेशनल इफेक्ट पे डिपेंड नहीं करता है, ग्रेविटेशनल फील्ड पे डिपेंड नहीं करता है, लेकिन वेट जो है वो ग्रेविटी पे डिपेंड करता है, ग्रेविटेशनल फील्ड पे, ग्रेविटेशनल इफेक्ट पे डिपेंडेंट है आपका वेट। तो वेट का वैल्यू अलग-अलग जगह पे अलग होगा। उसी तरह से सेंटर ऑफ ग्रेविटी अब डिपेंडेंट है आपका वेट पे, यानी वेट टर्म जो है उसके लिए सेंटर ऑफ ग्रेविटी का बात करते हैं हम लोग। इसका मतलब हो गया कि वेट जो होगा, वेट जो होगा वो आपका वेरिएबल होगा, लेकिन सेंटर ऑफ मास जो होगा वो वेरिएबल नहीं होगा। सेंटर ऑफ ग्रेविटी जो होगा वेरिएबल होगा, लेकिन सेंटर ऑफ मास जो होगा वो वेरिएबल नहीं होगा। देखिए आगे लिखा हुआ है, so when the gravitational field, देख रहे हैं, when the gravitational field across an object is uniform, जब ग्रेविटेशनल फील्ड जो है वो एक ऑब्जेक्ट के अक्रॉस यूनिफॉर्म होगा तो याद रखेंगे the two are identical. Two are identical का मतलब है सीजी और सीएम सेम होगा। कब सीजी और सीएम सेम होगा? जब ग्रेविटेशनल फील्ड आपका चेंज नहीं कर रहा है तब का बात होगा। सीजी और आपका जो होगा वो आपका आइडेंटिकल होगा, मतलब सीजी और सीएम, सीएम मतलब सेंटर ऑफ मास दोनों सेम होगा, सीएम मतलब सेंटर ऑफ मास दोनों क्या होगा, सेम होगा। क्लियर ना? हाउएवर, जबकि व्हेन द ऑब्जेक्ट इंटर्स ये स्पेशली वेरिंग ग्रेविटेशनल फील्ड, देख रहे हैं, स्पेशली वेरिंग ग्रेविटेशनल फील्ड, वेरी करने वाला, परिवर्तित होने वाला फील्ड में सेंटर ऑफ ग्रेविटी, सीओजी मतलब centre of gravity, centre of gravity will move closer to the region of the object in a stronger field. जिधर ग्रेविटेशनल फील्ड ज़्यादा होगा उधर सेंटर ऑफ ग्रेविटी आपका शिफ्ट कर जाएगा, यानी मूव कर जाएगा। लेकिन whereas the centre of mass is unmoved, centre of mass आपका मूव नहीं करेगा। जिधर में ग्रेविटेशनल फील्ड का वैल्यू ज़्यादा होगा उधर सीजी बॉडी का शिफ्ट कर जाएगा, लेकिन सेंटर ऑफ मास जहां है वही रहेगा, मतलब वैरी नहीं करेगा। तो आप उम्मीद है बात को समझ रहे होंगे कि दोनों मंत्र क्या है, क्यों यहाँ पे हम सेंटर ऑफ मास को टिक नहीं किए, आपको पता चल रहा होगा, ठीक है ना। सेंटर ऑफ मास इसका नहीं होगा क्योंकि आप सेंटर ऑफ ग्रेविटी पक्का मतलब बढ़िया ऑप्शन होगा, है ना, क्योंकि यहाँ कुछ ग्रेविटेशनल इफेक्ट यूनिफॉर्म है नहीं है, ये सब बातें नहीं किया है। लेकिन यदि gravitational field across the object uniform होता तो सी और डी दोनों ऑप्शन सेम होता, यानी दोनों ऑप्शन इसका करेक्ट होता। अब चलते सेंटर ऑफ परक्यूजन क्या होता है। सेंटर ऑफ परक्यूजन आज रखेंगे, ये बहुत ही बढ़िया सा चीज है सेंटर ऑफ परक्यूजन, ये भी एक सेंटर है। आप देखे होंगे जिसे क्रिकेट खेलते हैं ना बैट, आप बैट देखे होंगे, वो बैट में क्या होता है ना कि आप देखे होंगे वो लकड़ी के जो बना हुआ रहता है, आप नीचे तरफ देखिएगा ना कि पीछे तरफ से आप देखिएगा, जिधर गेंद से आप इंपैक्ट करते हैं ना, गेंद में झटका मारते हैं उधर नहीं, उधर तो फ्लैट होता है, प्लेन होता है, पीछे की तरफ आप बैट को देखिएगा ना तो बनाया हुआ रहता है, थोड़ा सा ऊपर तरफ पतला रहेगा, नीचे तरफ हाथ मोटा रहेगा, उठा हुआ जैसा रहेगा पीछे तरफ, ताकि उसका सेंटर ऑफ मास जो है ना, सेंटर ऑफ ग्रेविटी जो है ना, वो नीचे की तरफ शिफ्ट हो जाए, इसलिए बना हुआ रहता है। मतलब वो एक फिजिक्स वहां लगाया गया, मैकेनिक्स लगाया गया, ऐसा नहीं कि बस हवा में बनाया गया है। तो थोड़ा सेंटर ऑफ परक्यूजन को समझ लेते हैं क्या होता है। तो सेंटर ऑफ परक्यूजन एक ऐसा पॉइंट है ना कि जहां पे यदि आप कुछ इंपैक्ट लगाएंगे, एक बॉडी है मान लीजिए कहीं पे लटका हुआ, पाइवोटेड है, पाइवोटेड का मतलब क्या हुआ, पिन ज्वाइंट। अब एक, एक रॉड है पिन ज्वाइंट, एक जगह पिन में लटका हुआ है जिसे पेंडुलम वगैरह रहता है। अब एक ज-, एक पॉइंट पे आप झटका देंगे तो क्या होगा, यदि आपका पाइवोट के पास रिएक्टिव फोर्स जीरो होगा, कोई रिएक्शन नहीं आएगा, कोई रिएक्टिव फोर्स नहीं आएगा, यानी कि वहां पे कैंसल आउट हो जाएगा फोर्स, कोई रिएक्शन नहीं आएगा, तो उस पॉइंट को बोलते हैं जहां पे आप इंपैक्ट लगाए होंगे उसको बोलते हैं पॉइंट ऑफ या सेंटर ऑफ परक्यूजन। थोड़ा समझते हैं, पहले से ही यहाँ हम अटैच करके रखें ताकि टाइम बचे आपका। देखिए, the centre of percussion is the point on an extended massive object. Extended massive object का मतलब एक ऑब्जेक्ट जिसमें मास है, अटैच्ड टू पाइवोट। देख रहे हैं पाइवोट का मतलब पिन ज्वाइंट, पिन ज्वाइंट यानी मूवेबल, पाइवोट ज्वाइंट मतलब पिन ज्वाइंट, हिंज ज्वाइंट, ऐसा pivot, where a perpendicular impact will produce no reactive, देख रहे हैं, no reactive shock at the pivot, no reactive shock at the pivot, यानी कि translational and rotational motion cancels, ये बताए थे ना, translational and rotational motion cancels Cancels at the pivot when an impulsive blow is struck at the center of the percussion. अब सेंटर ऑफ द परक्यूजन पे जब आप जो है वो आप इंपल्सिव ब्लो को स्ट्रक करवाएंगे, मतलब वहां पे स्ट्राइक करवाएंगे, यानी एक हथौड़ा मारेंगे या फिर किसी भी चीज़ से, तो आपको translational and rotational motion cancel एक दूसरे का हो जाएगा, याद रखेंगे। और ये चीज़ कहाँ कहाँ काम करता है भाई, तो ये आपका हो गया बैट में देखिए, और फिर आपका क्या है रैकेट में। रैकेट किसको बोलते हैं, जिससे नहीं आपका बैडमिंटन खेले होंगे, बैडमिंटन का रैकेट आप बोलते होंगे, तो रैकेट में वहाँ भी तो किनारे में देख रहे हैं, किनारे सब झटका। सोचिए जहाँ हाथ पकड़े उसका नज़दीक में आप लगे तो आपको हाथ पे चोट लगेगा, तो वैसा डिजाइन ही किया जाता है बैट वगैरह का भी। या फिर आप देखे होंगे ये जो आपका, आ, क्या बोलते हैं, ये तो हो गया एक रैकेट वाला हो गया ना, एक, अ, क्या उसको, अच्छा खैर अभी याद नहीं आ रहा, बैट हो गया, रैकेट हो गया, डूर हो गया, सॉर्ड हो गया। सॉर्ड मतलब तलवार वगैरह वाला में, तलवार में जहाँ मुट्ठी पकड़े वहीं पे यदि आप वहीं मुट्ठी बगल से किसी चीज़ को काटिए, कोई लकड़ी को तलवार से या कुल्हाड़ी से ही ना, कुल्हाड़ी से सोचिए ना, मुट्ठी है ना, आप वहीं के बगल से, बगल में आप चोट मारिए, मुट्ठी के बगल में, या हथौड़ा पकड़े हुए है, हथौड़ा में मुट्ठी आप जहाँ पकड़े हुए उसके बगल में चोट मारिए, आपको बहुत झटका लगेगा, क्योंकि वो सेंटर ऑफ परक्यूजन नहीं है। लेकिन सेंटर ऑफ परक्यूजन पे यदि स्ट्रक करेगा ना, स्ट्राइक करेगा कोई भी चीज, तो आपको हाथ पे जो है ना जो पकड़े रहेंगे वैसा झटका महसूस नहीं होगा, बहुत कम आएगा झटका। तो ये है कुछ सेंटर ऑफ परक्यूजन से रिलेटेड बातें। चलिए यहाँ समझते हैं डायग्राम में, देखिए क्या हो रहा है। इस डायग्राम को थोड़ा देखिए, देखिए इंपैक्ट एट द टिप, आप देख पा रहे हैं इंपैक्ट आपका टिप पे लगा, टिप मतलब एकदम नीचे पे। इंपैक्ट एट द थ्रोट मतलब ऊपर में लगा। इंपैक्ट एट सीओपी मतलब सेंटर ऑफ परक्यूजन, सीओपी मतलब सेंटर ऑफ परक्यूजन पे लगा। जब सेंटर ऑफ परक्यूजन पे लगेगा, जरा देखिए क्या लिखा हुआ है, handle does not move, handle move नहीं करता है। लेकिन जब थ्रोट पे लगता है handle moves to left, handle आपका लेफ्ट मूव करता है। जब आपका टिप पे लगता है तो जरा देखिए हैंडल मूव्स राइट, देख रहे हैं ना, हैंडल मूव्स राइट। लेकिन सेंटर ऑफ परक्यूजन पे लगता है handle does not move, move ही नहीं करता हैंडल, जरा भी नहीं इधर उधर होता है हैंडल। जरा देखिए एक और एग्जांपल लेने की कोशिश किया समझाने के सेंटर ऑफ परक्यूजन को, जरा देखिए बाबू। अब देखिए सेंटर ऑफ परक्यूजन सीओपी और सीओजी का मतलब सेंटर ऑफ ग्रेविटी, तो सेंटर ऑफ ग्रेविटी के नीचे आपको दिख रहा है सेंटर ऑफ परक्यूजन। लगभग जो ये होता है ना सेंटर ऑफ परक्यूजन, अब आपको बता दें एक नॉलेज के लिए, एल यदि इसका लंबाई है तो सेंटर ऑफ परक्यूजन जो होता है ना ये लगभग टू एल बाई थ्री पे होता है, टू एल बाई थ्री पे होता है।
सेंटर ऑफ ग्रेविटी कहाँ पे होगा, तो आप बोलेंगे सर ये तो एल बाई टू पे होगा, आधा आधा पे होगा। अब देखिए हथौड़ा चोट मारा गया, सेंटर ऑफ परक्यूजन के नीचे लगाया गया है, तो देख रहे हैं ऊपर में मूवमेंट दिखाया गया है, एरो से दिखाया गया होगा ऊपर में मूवमेंट। जब हथौड़ा यहाँ लगाए तो मूवमेंट आप देखिए लेफ्ट साइड में हुआ है। अब हथौड़ा सेंटर ऑफ परक्यूजन के ऊपर लगाया गया तो देखिए मूवमेंट जो हुआ है ना राइट साइड में हुआ। और जब आप हथौड़ा को सेंटर ऑफ परक्यूजन पे ही लगाए हैं तो देखिए स्टेशनरी है, यानी पाइवोट जो है ना वो स्टेशनरी है। पाइवोट का मतलब होता है पिन ज्वाइंट, मतलब मूव कर सकता है पिन ज्वाइंट, या फिर आप बोलिए हिंज, हिंज ज्वाइंट, जो भी बोल सकते हैं। तो यहां से बात को आप समझ पा रहे होंगे, शायद बात को समझ पा रहे होंगे। तो सेंटर ऑफ परक्यूजन एक पॉइंट होता है जहां पे यदि कोई भी मतलब कि इम्पैक्ट लगेगा, है ना, इम्पैक्ट लगेगा और एक बॉडी जो है वो बिल्कुल एक पाइवोटेड ज्वाइंट है, जैसे कि बैट बॉल में भी ऐसे ही होता है। पाइवोट का मतलब आप जो हाथ से पकड़े हैं ये हो गया पाइवोट, क्योंकि वहीं का अबाउट ना आपका घूमता है डियर। आप देखे होंगे कि कभी जो है ना वो जहाँ मुट्ठी पकड़े हुए हैं उसके बगल में गेंद लग गया होगा तो बहुत हाथ पे ना बहुत बड़ा झटका लगा होगा आपको, क्योंकि वो सेंटर ऑफ परक्यूजन नहीं है। सेंटर ऑफ परक्यूजन जो है ना जहाँ पे आप हाथ से पकड़े हुए रहते हैं ना वहाँ से ट्वेल्व बाई थ्री डिस्टेंस पे होगा यदि बैट का लंबाई एल है तो, यानी कि आप कहेंगे एकदम नीचे नहीं होगा, नीचे से थोड़ा ऊपर तरफ होगा। तो आप देखते होंगे नॉर्मली ऐसा डिजाइन किया जाता है ना, वहीं से आप सबसे ज़्यादा गेंद, गेंद जो है ना वो वहीं से ज़्यादा चोट खाता है, मतलब बैट का वही वाला पॉइंट चोट ज़्यादा खाता है, यानी नीचे से थोड़ा ऊपर वाला पॉइंट, वो सेंटर ऑफ परक्यूजन रहता है एक तरह से, अब झटका ना नहीं लगता है हाथ पे। तो खैर इसका सेंटर ऑफ परक्यूजन भी नहीं होता, यानी सेंटर ऑफ ग्रेविटी जो है वो इसका आंसर होगा। चलते नेक्स्ट क्वेश्चन, और नेक्स्ट क्वेश्चन मतलब लास्ट क्वेश्चन है क्योंकि आठ ही क्वेश्चन पूछा था 2022 में। अगला कनकरेंट फोर्सेस आर, देखिए लिखा है concurrent, concurrent forces are those forces whose line of action, जिसका लाइन ऑफ एक्शन आप जानते हैं। कनकरेंट का मतलब होता है ना कनकरेंट, जिसका लाइन ऑफ एक्शन ना यदि 10 फोर्स है या 50 फोर्स है, 100 फोर्स है, तो सभी फोर्सेस का लाइन ऑफ एक्शन यदि एक सिंगल पॉइंट से पास करता है तो हम उस पॉइंट को बोलते हैं पॉइंट ऑफ कंकरेंसी। उस पॉइंट को बोलते हैं पॉइंट ऑफ कंकरेंसी। जैसे कि मान लीजिए एफ वन हो गया, मान लीजिए एफ टू हो गया, मान लीजिए आपका एफ थ्री हो गया, मान लीजिए आपका एफ फोर हो गया, मान लीजिए आपका एफ फाइव हो गया, इतना सारा है। आप देख पा रहे हैं एक ही पॉइंट से पास कर रहा है। एक्चुअली में ये पॉइंट जो सुंदर सा कहलाता है ना, इस पॉइंट को बोलते हैं point of concurrency. Point of concurrency क्या बोलते हैं डियर? पॉइंट ऑफ कंकरेंसी, क्योंकि पांचों फोर्स का लाइन ऑफ एक्शन उसी पॉइंट से पास करता है। लाइन ऑफ एक्शन जो होता है ना वो उस पॉइंट मतलब फोर्स का फोर्स का क्या लाइन ऑफ एक्शन का मतलब हुआ उसके अलोंग जो फोर्स का इंपैक्ट होगा, इफेक्ट होगा, वो सेम होगा। तो खैर लाइन ऑफ एक्शन आपका क्या होना चाहिए कंकरेंट के लिए, एक पॉइंट पे मीट करना चाहिए, यानी इसका ऑप्शन होगा मीट एट वन पॉइंट, यानी option number C meet at one point. Yes या no, meet at one point. पहला ऑप्शन में है lie on the same plane. देखिए सिर्फ कंकरेंट पूछा था तो सेम प्लेन में कोई जरूरी नहीं है, पहला ऑप्शन में कंफ्यूजन में नहीं आएंगे। कंकरेंट होने का मतलब कोई जरूरी नहीं सेम ही प्लेन में रहे, अलग अलग प्लेन में भी रहे, एक पॉइंट पे मीट करे तो हाँ कंकरेंट कहलाएगा, तो lie on the same plane नहीं होगा। एक है बी नंबर में meet on the same point. देखिए एक्चुअली में ना इसका बी ऑप्शन और सी में क्या है, कुछ अंतर ही नहीं है। Meet at one point, meet on the same point. देखिए इसका ना मीट ऑन सेम पॉइंट, बात तो एक ही, मीट एट वन पॉइंट, बिल्कुल भी दोनों ऑप्शन जो होगा यहाँ पे, ये इसका बी और सी दोनों ऑप्शन सही होगा। तो ये क्वेश्चन ना थोड़ा सा बनाने वाला मिस्टेक किया है यहाँ पे, meet on the same point, इसका दोनों ऑप्शन जो होगा ना करेक्ट होगा, बी और सी दोनों होगा। Meet on the same point का मतलब तो वही हुआ, एक ही पॉइंट पे मीट करता हो, एक ही बात है। या मीट एट वन पॉइंट मतलब लिखने का तरीका अलग है, मीनिंग तो दोनों का मतलब वही हो रहा है डियर। नन ऑफ दीज नहीं होगा, lie on the same plane तो होगा नहीं, क्योंकि कंकरेंट सिर्फ पूछा है, को प्लेनर पूछता है तो same plane. Lie on the same plane का मतलब होता है को प्लेनर, कभी पूछ दे को प्लेनर का मतलब तो lie on the same plane. खैर चलिए ठीक है, इस प्रकार से जो है आठों क्वेश्चन हम डिस्कस यहाँ पे कर दिए हैं। मिलेंगे कोई नेक्स्ट न्यूमेरिकल में, है ना, नेक्स्ट क्वेश्चन लेकर के 2022 में जो न्यूमेरिकल पूछा होगा, ऐसे 2022 में न्यूमेरिकल जो है ना वो एक ही पूछा है, वही न्यूमेरिकल हम डिस्कस करेंगे नेक्स्ट लेक्चर में। आप कमेंट करके बताएंगे कहाँ पे कैसा आपको समझ में आया, क्या दिक्कत महसूस हुआ, कहीं पे भी आपको कोई सुझाव क्या कुछ भी वैसा हो आप कमेंट करके ज़रूर बताएंगे, क्योंकि आपका प्यारा सा कमेंट का हम इंतजार करेंगे डियर। मिलते नया लेक्चर में, आप खुश रहें, ऐसे ही मुस्कुराते रहें, खूब मन लगा करके पढ़ें, खूब तरक्की करें। Thank you everyone, thank you, thank you.